वेलकम फ्रेंट्स, वेलकम तो मैं फर्स्ट वॉल, ज्याल का पितारा, और विजिट मैं यूट्यूब चैनल, रोन उनलाइन सोलुशन दोस्तों, मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लग रहे हैं तो प्लीज उसे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें, ताकि मैं आपके लिए और अच्छी सच्ची विडियो बड़ा सकूँ अगर आपको पता है तो प्लीज मुझे आपके लिए जो पूछूँगा, दोस्तों उसका आंसर मैं आपको अपने वीडियो में नहीं दूँगा, उसकी आंसर अगर आप लोग को पता है तो प्लीज मुझे कमेंट करके रिप्लाइ करें, ताकि मुझे बता जाले कि लोग उसका आंसर सही पता था, और अगर आपको नहीं पता आंसर तो कोई बात है तो उसका आंसर आपको मेरे नेक्स वीडियो में आपको मिल जाएगा, तो उसको मेरा सबसे पहला क्वेशन आज के लिए आपका फ जाता है, इंटर्वी के लिए, तो जस्त उससे पहले उसके लिए कॉपी मुझाई जाती है, उसके आने से जस्त पहले, तो जब केंडिडेट अंदर आता है, और जो वो उसके रिक्वेस्ट करने के बाद लेटता है सीट पर, तो जब वो इंटर्वीर उससे पॉशन कुश तो दोस्तो यह उसका question था और इसका answer उसने बड़ा ही अच्छा दिया था अगर आपको उसका answer पता है तो आप प्लीज मुझे कमेट में reply करें अगर अगर नहीं पता है तो कोई बात नहीं आप मेरा video देखिए तर्स हुए आपको उसके में अपना answer बता हुगा और उसके बाद मुझे less question आपसे पूछ हूँगा तो उसके यह दो हूँगा अपना पहला question अब बात करते question no.2 की तो question no.2 मेरा यह जो किसी exam में मुझे नहीं रहता हूँ पूछा गया हो कभी यह बहुत सिंबल सा question है लेकिन मैं आपसे पूछना चाता हूँ question no.2 मेरा question आपको यह एक table पर तीन प्लेट में गुलाब जामून रखे हुए है और चार जने उसको खाने वाले है दोस्तों मैं question रिपिक करता हूँ एक बारो यह एक table पर तीन प्लेट में गुलाब जामून रखे हूए है और चार जने उसको खाने वाले है और चारो को पुरा बर बबद जामून बिलना चीए ब्लाब पूरब आपको ऐसे तो यह मेरा question था एक table तीन प्लेट में बुलाब जामून रखे है और आपको चारों को बराबर के बराबर पार्में डिवाईट करना है। तो दोस्तो यी कैसे पासिबल हिए कैसे हो से क्ता है।